यूरोपीय संघ के 28 देशों के प्रतिनिधियों ने एक बहुमत से भंवरों और मधुमक्खियों के लिए हानिकारक कीटनाशकों पर बैन लगाने का फैसला किया है। असल में यूरोपीय संघ में 2013 में ऐसे कीटनाशकों पर आंशिक रूप से प्रतिबंध लगाया गया था। इस मुद्दे को लेकर एक संगठन ने जोरदार अभियान छेड़ा था और आखिरकार सरकारों ने उनकी इस बात को सुना। बीते सालों में दुनिया भर में भंवरों और मधुमक्खियों की तादाद में इतनी ज्यादा कमी हुई है कि अब ये चिंता का विषय बनता चला जा रहा है। इसका सीधा असर फसलों और फलों के उत्पादन पर पड़ा है। वैज्ञानिकों ने चेतावनी देते हुए कहा था कि अगर जल्दी ही कुछ नहीं किया गया तो परागण के बिना खाद्य संकट पैदा हो सकता है। तितलियां, मधुमक्खियां, भंवरे और कई दूसरे कीट पतंगे प्राकृतिक रूप से परागण का काम करते हैं। ये बात आपने अपनी पाठ्य पुस्तकों में अपने स्कूल के दौरान पढ़ी होगी। यूरोपीय संघ के मुताबिक वैज्ञानिकों ने ऐसे कीटनाशकों का पता लगाया जो इन कीटों की घटती आबादी के लिए जिम्मेदार हैं। 2018 के आखिर में ये बैन लागू हो जाएगा और बैन किए जाने वाले कीटनाशकों का इस्तेमाल केवल ग्रीन हाउस या पॉली हाउस कहे जाने वाले फॉर्मों के भीतर किया जाएगा, जहां मधुमक्खियां नहीं होती। इस दौरान हमने लगातार ये बात बहुत जिम्मेदारी के साथ बताई कि कीटों की संख्या लगातार घटती चली जा रही है। आइए इस बारे में थोड़ा विस्तार से चर्चा करते हैं। जर्मनी से एक रिपोर्ट आई जो बताती है कि तितलियों, मधुमक्खियों और भंवरों समेत सभी उड़ने वाले कीटों की तादाद में छिहत्तर फीसदी की गिरावट आई है। वैज्ञानिकों ने पूरे इकोसिस्टम के तबाह होने की चेतावनी दी है। सन उन्नीस सौ नवासी से अब तक जर्मनी में तीन चौथाई उड़ने वाले कीट खत्म हो चुके हैं। वैज्ञानिकों ने चेतावनी देते हुए कहा है कि उड़ने वाले कीटों की इस तरह से लगातार कम होती तादाद पूरी बायोडायवर्सिटी को बहुत बुरी तरह से प्रभावित कर सकती है। यहां एक बात और जोड़ दी जाए, अगर भारत में फूलों की घाटी के आसपास किए गए रिसर्च को ध्यान से देखें तो हम ये पाते हैं कि वहां भी तितलियों, भौरों और उड़ने वाले कीटों की तादाद में इतनी ज्यादा कमी आई है कि आगे चलकर फूलों की घाटी के केवल किताबों तक सीमित रह जाने की संभावना नजर आ रही है। जैसा कि हमने आपको बताया कि तितलियां, मधुमक्खियां और उड़ने वाले कीट पौधों के परागण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं और परागण की वजह से फल और सब्जियां पैदा होते हैं। कीटों की गिरती हुई संख्या का सीधा असर पड़ता है पंछियों पर, क्योंकि पंछी इन कीटों को खाते हैं। यानी एक तरफ कीट पतंगे खत्म हुए तो पंछियों की तादाद खत्म हो जाएगी और फल और सब्जियों के उत्पादन पर असर पड़ेगा और इस तरह से तबाही का एक पूरा चक्र शुरू हो जाएगा। पूरा इकोसिस्टम खाने और परागण के लिए इन कीटों पर निर्भर है और इन कीटों पर ही हम ध्यान नहीं देते, हम ये नहीं समझते कि ये हमारे जीवन के लिए इतने ज्यादा महत्वपूर्ण हैं। हम जो फल या सब्जियां आमतौर पर खाते हैं उसमें कितनी मात्रा में कीटनाशक मिला, इस शोध के बारे में जब मैं आपको बताऊंगा तो आपका दिल धक से रह जाएगा। एक अध्ययन में एक्सपर्ट्स ने यह कहा है कि सामान्य तरीके से उगाए जाने वाले 70 प्रतिशत फल और सब्जियों में 230 तरह के कीटनाशक या उसी तरह के अन्य उत्पादों का इस्तेमाल किया गया है। The environmental working group यानी ईडब्ल्यूजी के अध्ययन में यह दावा किया गया है कि अमेरिकी कृषि विभाग द्वारा जांचे गए उत्पादों के सैंपल को देखते हुए इस नतीजे पर वो लोग पहुंचे हैं। उनके मुताबिक strawberry और पालक में सबसे ज्यादा पेस्टिसाइड पाए जाते हैं। जी हां, strawberry और पालक जिन्हें हम सेहत के लिए बहुत ज्यादा उपयोगी मानते हैं, उनमें पेस्टिसाइड की मात्रा सबसे ज्यादा है। जब strawberry के एक सैंपल को जांचा गया तो उसमें 20 अलग अलग तरह के पेस्टिसाइड पाए गए। पालक में उसके वजन से दो गुना पेस्टिसाइड का अवशेष पाया गया। ईडब्ल्यूजी ने इस स्टडी के बेसिस पर 12 ऐसे फल और सब्जियों की सूची जारी की है जिनमें पेस्टिसाइड्स की मात्रा सबसे ज्यादा पाई गई है और इन्हें सबसे ज्यादा गंदे फल और सब्जियों की श्रेणी में रखा गया है। इस सूची में सेब, अंगूर, आड़ू, चेरी, नाशपाती, टमाटर, आलू, सेलेरी और स्वीट बेल पेपर शामिल है। आड़ू, चेरी और सेब की अठानवे फीसदी से ज्यादा किस्मों में एक से अधिक पेस्टिसाइड पाए गए। हर साल इस तरह का शोध किया जाता है और हर साल ये पता लगाया जाता है कि हमारे खाने पीने की चीज़ों में पेस्टिसाइड्स की मात्रा कितनी है और आप देखेंगे कि हर साल इन चीज़ों की तादाद में इजाफा ही हो रहा है और पेस्टिसाइड्स की तादाद अमूमन बढ़ती ही पाई गई है। अब ये सवाल भी उठता है कि इंसान की सेहत पर इन पेस्टिसाइड्स का क्या असर पड़ता है। तो एक ताज़ा शोध है जिसमें यह कहा गया कि खाने की चीज़ों में पेस्टिसाइड्स के ज़्यादा इस्तेमाल से रिप्रोडक्शन की काबिलियत यानी प्रजनन की क्षमता, जिसे हम कहते हैं बच्चे पैदा करने की काबिलियत, उस पर असर पड़ सकता है। इसके अलावा फेफड़ों पर, मस्तिष्क पर और शरीर के अन्य हिस्सों पर असर की चर्चा हमने जिज्ञासा में समय-समय पर आपसे की।